Number 2 को हम सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 ऑलरेडी हमने वीडियो के पार्ट 1 में exercise 8.1 class 9 chapter 8 का जो quadrilateral का चैप्टर है, इसका पार्ट नंबर 1 जो वीडियो हमने बनाया उसमें क्वेश्चन नंबर 1 और कुछ थियरम इससे रिलेटेड जो थे वो हमने सॉल्व किया है। तो इस वीडियो को यानी वीडियो का Part 2 देखने के पहले आप लोग वीडियो का पार्ट 1 देख लीजिएगा, ताकि यहाँ जो क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूँ वो आपको अच्छी तरह से समझ में आए। तो देखिए बच्चों, यहाँ क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, show that the diagonals of a square are equal and bisect each other at right angle. Okay, एक तो हमको ये प्रूव करना है कि डायगोनल इक्वल है और दूसरा ये भी शो करना है कि बाइसेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को कहाँ पे, 90 डिग्री। ये हमको 90 डिग्री प्रूव करना है इसको, ठीक है ना, ये प्रूव करना है। और क्या प्रूव करना है हमको, ये भी प्रूव करना है कि A C equal to B D है। इसके साथ साथ हमको क्या प्रूव करना है कि ये जो डायगोनल एक दूसरे के बाइसेक्ट कर रहे हैं, यानी O C equal to O A और O B equal to O D. तो यहाँ पे देखिए हमने लिख रखा है, वहाँ पे हमने ए बी सी डी एक स्क्वायर बनाया, ए बी सी डी, और डायगोनल उसके दो हैं, ए सी और बी डी। क्लियर हो रहा है आपको? और ओ पे एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। यहाँ देखिए हमने लिखा A B C D is a square, diagonal A C and B D intersect each other point O पे, ठीक है ना। आपको देखिए पॉइंट ओ हमने लिख रखा है। प्रूव करना है कि डायगोनल जो है वो क्या है, एक तो इक्वल है, जो डायगोनल है वो इक्वल है, यानी A C equal to B D prove करना है। दूसरी चीज बाइसेक्ट ईच अदर, दूसरी बात क्या प्रूव करनी है कि ओ ए, जो ओ ए है वो ए सी के इक्वल है और ओ बी जो है ओ डी के, और इसके अलावा राइट एंगल पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यानी एंगल ए ओ बी, इसको हमको 90 डिग्री प्रूव करना। तीन चीजें प्रूव करनी है, ठीक है ना। जब ये तीनों चीजें प्रूव करने के लिए हमको तीन अलग-अलग स्टेप से जाना होगा। तो फर्स्ट स्टेप में हम ये प्रूव करने का प्रयास करेंगे कि जो डायगोनल इक्वल है। तो सोल्यूशन देखिए यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दिया है। तो सबसे पहले हम लेते हैं triangle ए बी सी और D B C, A B C, A B C और ये डी बी सी, दो triangle लेंगे, ठीक है ना। लिखिए in triangle A B C and triangle D B C, ठीक है। अब देखिए ए बी सी और डी बी सी की अगर बात हो रही है A B C D B C. तो हमको इसे देखना होगा कि ये स्क्वायर है, अगर ये स्क्वायर है तो इसका ऑल साइड तो इक्वल होगा, यानी ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये डी सी हो जाएगा। रीजन क्या है, साइड ऑफ स्क्वायर है, साइड्स ऑफ आ स्क्वायर, यानी ये वाला side A B equal to C D के बराबर हमने देखा दोनों एंगल, दोनों triangle में। इसके अलावा angle A B C equal to हो जाएगा angle D C B, A B C, A B C ये वाला एंगल और ये आपको मालूम है कि सारे एंगल भी आपस में इक्वल होते हैं। अगर स्क्वायर है, ठीक है ना, तो भी equal angles of a square are equal, interior angles of a interior angles of square are equal, यानी चारों, चाहे बी हो, सी हो, डी ए, सारे नाइन्टी नाइन्टी डिग्री होंगे। इसके अलावा ये देखिए B C equal to C B common है, बी सी को बेस है दोनों का, B C equal to C B common, ठीक है, साइड। दोनों triangle देखिए इसी पे बने हुए हैं, ए बी सी भी ये बेस है और आपका दूसरा डी बी सी ये भी बेस यही है, बी सी ही बेस है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमने triangle A B C, therefore triangle A B C congruent prove हो गया triangle डी बी सी की, ठीक है ना, by S C S, by S C S congruent, congruence rule. अच्छा, ऐसा होने पे एक चीज तो है, क्या चीज की ए सी, जो ए सी है मतलब ये साइड इसके बराबर है, ये कॉमन है, तो तीसरा साइड तो डायगोनल ही बचा ना इसमें, मतलब triangle के हिसाब से ए बी सी में ए सी और दूसरा triangle है डी बी सी में D B, A C equal to D B हो जाएगा। लिख दीजिए A C equal to D B, ये तो प्रूव करना था ना हमको, A C equal to B D या डी बी, तो ये बाई सी पी सी टी हमने प्रूव कर दिया, कॉन्ग्रुएंट मतलब corresponding part of congruent triangle से। अब देखिए इससे ये प्रूव हो गया कि diagonal of a square are equal in length, hence diagonals of a square are equal in length. ये चीज़ तो प्रूव हो, लेकिन अभी दो चीज़ें और प्रूव करनी है। ये पहली बात तो दूसरी चीज़ क्या हो गई कि ये दोनों डायगोनल एक दूसरे को क्या करना है, बाइसेक्ट करना है। तो इसके लिए हम triangle ए ओ बी और सी ओ डी लेते हैं। In triangle A O B and triangle C O D, A O B, A O B और सी ओ डी, ये triangle और ये triangle, ठीक है ना, दोनों ले लिया। इसमें देखते हैं कॉन्ग्रुएंट कैसे प्रूव हो सकता है। तो देखिए एंगल ए ओ बी, जो एंगल ए ओ बी होगा इक्वल टू हो जाएगा एंगल सी ओ डी के। रीजन क्या है आप देख ही रहे हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल है, ठीक है ना। तो रीजन लिख दीजिए वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। सेकंड में A B O, angle A B O equal to हो जाएगा angle C D O, A B O यानी ये वाला एंगल, सी डी ओ ये एंगल। ये देखिए आप, अगर ये इसके पैरेलल है तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो जाएगा, ठीक है ना, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। रीजन क्या है, ए बी पैरेलल है सी डी की, ठीक है ना। इसी तरह A B equal to C D, जो ए बी और सी डी है ये भी इक्वल है ही है। रीजन आपको मालूम होगा साइड ऑफ अ स्क्वायर, तो स्क्वायर के साइड तो बराबर होते ही हैं। अब देखिए कितना इजी तरीके से हमने ये प्रूव कर दिया कि triangle जो ए ओ बी है ये कॉन्ग्रुएंट होगा triangle सी ओ डी के लिए। और इसका कारण क्या था, ए देखो दो, दो एंगल और एक side, by A A S square congruent rule, by A A S congruent rule, इस रूल से हमने प्रूव किया। इसको प्रूव करने से क्या फायदा हुआ कि जब हमने ये triangle और ये triangle प्रूव कर दिया कॉन्ग्रुएंट, तो करस्पॉन्डिंग साइड यानी O D equal to O B और O A equal to O C automatically prove हो गया, ठीक है ना। तो हेंस लिखिए, hence A O equal to C O और O B equal to O D, ये दोनों प्रूव हो जाएगा बाई C P C T. तो ये बात भी प्रूव हो गई, A O equal to O C या C O, O B equal to O D. तो दूसरी चीज प्रूव हो गई। अब हमको आते हैं थर्ड पॉइंट में, यानी थर्ड पॉइंट क्या प्रूव करना था कि ये दोनों एक दूसरे को 90 डिग्री पे क्या कर रहे हैं, बाइसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो फिर से थर्ड स्टेप पे आते हैं, ये चीज प्रूव करना है कि ये जो एंगल है ये 90 डिग्री है। तो इसके लिए ले लेते हैं in triangle AOB and COB, AOB and triangle COB। अब इसमें देखिए क्या होगा, AO इक्वल टू क्या हो जाएगा, OC। अभी देखिए यहाँ पर रुकिए, AO equal to OC proved above, ठीक है ना। इसके अलावा AB equal to CB, AB equal to CB का रीजन आप समझ ही रहे हैं, AB equal to CB क्यों हो जाएगा, साइड ऑफ आ स्क्वायर। ओके बच्चों, और BO देखिए BO दोनों में क्या है, BO equal to BO, ये हो गया कॉमन साइड। फिर तीन चीजें मिल गई, यानी यस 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 कॉन्ग्रुएंस रूल से ये हमने प्रूफ कर दिया। Therefore triangle A O B congruent हो जाएगा triangle C O B by S S S congruence rule. ठीक है बच्चों, इतना हो गया। अगर इतना हो गया तो एंगल ए ओ बी जो ए ओ बी है और ये सी ओ बी इक्वल प्रूफ हो जाएगा, क्योंकि करस्पॉन्डिंग साइड है सी पी सी टी से। लिखिए angle A O B equal to angle C O B by C P C T, ये प्रूव हो गया। अच्छा आगे देखिए, इतना तो प्रूव हो गया। अब हमको ये प्रूव करना है ना कि ये 90 डिग्री का है, तो आप देख रहे हैं कि ए ओ बी और सी ओ बी ये दोनों मिला के क्या बना रहे हैं, लीनियर पेयर बना रहे हैं ना। तो देखिए यहाँ पे हम इसको कर देते हैं, ठीक है ना।
A O B, angle A O B plus angle C O B equal to 180 degree. Reason क्या है? लीनियर पेयर ऑफ एंगल, ये दोनों बना रहे हैं लीनियर पेयर, स्ट्रेट लाइन बना रहे हैं। देखिए ए ओ सी बना रहे हैं ना, दोनों को जोड़ने पे। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं ए ओ बी और सी ओ बी, चूंकि ए ओ बी के इक्वल है तो यहाँ भी ए ओ बी इसके जगह पे राइट कर सकते हैं। देखिए यहाँ सी ओ बी की जगह ए ओ बी आ जाएगा, ये 180 डिग्री हो गया, यानी 2 इंटू ए ओ बी ये 180 अगर होता है तो एंगल ए ओ बी क्या हो जाएगा, 180 को डिवाइड कर दीजिए 2 से, कट जाएगा, कैंसिल करेंगे 90 डिग्री, यानी हमारा एंगल ए ओ बी ये 90 डिग्री प्रूव हो गया। और यही प्रूव करना था, hence the diagonal of a square bisect each other at right angle. तो लिख दीजिए hence it is proved that diagonal of a square bisect each other at right angle. Equal तो पहले ही प्रूव कर चुके हैं, यहाँ पे देखिए, ठीक है। इस तरह से हमारा जो क्वेश्चन था कि हमको डायगोनल को इक्वल प्रूव करना है, प्लस दोनों एक दूसरे के बाइसेक्ट करते हैं, प्लस राइट एंगल पे करते हैं, ये तीनों चीज़ें प्रूव हो गई। तो देखिए बच्चों, ये क्वेश्चन आप लोग अच्छे से समझ चुके होंगे। एक बार पेपर पेन उठाइए, सॉल्व करना शुरू कीजिए। पेपर लेंदी भले है, क्वेश्चन लेंदी है, लेकिन आप आसानी से इसको कर पाएंगे, मेरा पूरा विश्वास है। बस प्रैक्टिस करना मत छोड़िएगा। बच्चों क्वेश्चन नंबर तीन थ्री हमने यहाँ राइट कर रखा है, diagonal AC of a parallelogram ABCD bisect angle A. ABCD parallelogram है, डायगोनल एसी है, ये बाइसेक्ट कर रहा है, यानी this angle is equal to this angle, ठीक है ना। अभी आपको दिखाना यह है कि ये जो है एंगल सी को भी बाइसेक्ट कर रहा है, और साथ ही साथ ये भी शो करना कि एबीसीडी क्या है, एक रोम्बस है। तो रोम्बस जिसका ऑल साइड इक्वल होता है, ऐसा parallelogram रोम्बस कहलाता है। तो सोल्यूशन पे आते हैं। देखिए बच्चों, पहली बात तो ये दिया हुआ है कि एबीसीडी क्या है, parallelogram. लिखिए A B C D is a parallelogram, ठीक है ना। अब इसमें क्या होगा, angle D A C, angle D A C ये इक्वल हो जाएगा डी ए सी किसके, एंगल बी सी ए के, बी सी ए के। रीजन क्या है कि जो आप देख रहे हैं ए डी पैरेलल है बी सी के, ए डी पैरेलल बी सी के है, ठीक है ना। और यहाँ पे जो है आप इसको लिख सकते हैं कि अल्टरनेट क्या हो जाएगा, alternate interior angle, alternate interior angle हो जाएगा। देखिए अगर ये इसका पैरेलल है तो इसका अल्टरनेट ये हो जाएगा, ठीक है ना। कोई भी पैरेलल खींचते हैं तो ये इसका अल्टरनेट, तो वही सेम चीज है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। सेकंड क्या कह रहा है, B A C equal to है angle D C A, B A C ये वाला एंगल इसके इक्वल है डी सी ए, इस एंगल की। सेम रीजन ये भी है कि यहाँ पे डी सी और ए बी पैरेलल है, D C parallel A B, तो ये क्या हो जाएगा, alternate interior angle. Equation number two मान लीजिए। हाउएवर इट इज गिवन, दिया हुआ है, हाउएवर इट इज गिवन दैट, क्या दिया गया, ये बाइसेक्ट कर रहा है ना एंगल ए ए सी, तो क्या हो जाएगा, D A C, angle D A C equal to angle B A C. Reason यही है, देखिए बाइसेक्ट एंगल ए, ठीक है। ये हो गया इक्वेशन नंबर थ्री। अब देखिए from equation one two and three, from equation one two and three क्या प्रूव हो जाता है कि जो एंगल डी ए सी है, एंगल डी ए सी यह किसके इक्वल है, एंगल बी सी ए के, एंगल बी सी ए, ठीक है ना। और एंगल बी सी ए ये इक्वल टू किसके हो गया, देखिए डी ए सी ये है ना, कॉमन है, तो B C A B A C के इक्वल हो जाएगा, एंगल बी ए सी। फिर डी ए सी यहाँ भी, डी ए सी यहाँ भी, तो अगर D A C equal to B C है तो D A C equal to B A C है, तो B C equal to B A C हो ही जाएगा, इक्वल टू। अब देखिए B A C equal to और क्या है, डी सी ए, यहाँ पे देखिए B A C equal to D C A. इस तरह से हमने देखा कि चारों एंगल क्या है आपस में इक्वल प्रूफ हो गए। ठीक है, अगर चारों एंगल आपस में इक्वल हैं, ठीक है ना, तो ये भी लिखा जा सकता है कि जो एंगल डी सी ए है ये हो जाएगा एंगल बी सी ए के, डी सी ए यानी ये वाला एंगल किसके इक्वल हो जाएगा, बी सी ए, इस एंगल के। तो यही बात तो प्रूव करनी थी हमको कि bisect angle, hence it is proved that AC bisect angle C also, angle C also, ठीक है ना। अभी एक चीज और प्रूव करना है कि ए बी सी डी क्या है, एक रोम्बस है। ओके स्टूडेंट, चलिए सेकंड चीज में सेकंड पार्ट को करते हैं। ये फर्स्ट पार्ट था, हम्म, आइए सेकंड पार्ट पे इसको भी देखते हैं। इक्वेशन फोर से हमको क्या मिला, फ्रॉम इक्वेशन फोर वी ऑब्टेन, देखिए इक्वेशन फोर से हमको ये मिला कि डी ए सी जो है, डी ए सी ये इक्वल है डी सी ए के, मिला ना, लिख दीजिए angle D A C equal to angle D C A, D A C यानी ये वाला एंगल, ठीक है ना, ये किसके इक्वल है, डी सी ए यानी इस एंगल के, ये एंगल इस एंगल के इक्वल है, तो D A equal to D C हो जाएगा, D A equal to D C हो जाएगा। इसका रीजन लिख दीजिए, side opposite to, side opposite to equal angles are equal. भाई एंगल इक्वल है तो ये भी इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा और एक चीज देखिए, however parallelogram था तो डीसी ऑलरेडी तो ए बी के इक्वल था ही, ठीक है ना। जो सी डी था या डी सी था वो किसके इक्वल था, ए बी के। और जो डी ए है ये इक्वल है बी सी के, क्योंकि ऑलरेडी ये parallelogram है, अपोजिट साइड ऑफ parallelogram है, opposite sides of of parallelogram ये है, ठीक है। तो इस तरह से चारों साइड देखिए आपस में बराबर हो गया। ए बी इक्वल टू है किसके, ए बी इक्वल टू ये ए बी बी सी के हो गया। रीजन क्या है, A B equal to C D है ही है, और C D equal to A D है, A D equal to B C है, तो A B equal to C D and C D equal to A D और A D equal to B C, ठीक है। हेंस अब all side it means A B, C D, A D और B C, it means all four sides are equal. अगर फोर साइड इक्वल है parallelogram का तो उसको क्या कहलाते हैं, A B C D is a rhombus, A B C D is a rhombus. देखिए बच्चों, तो इस तरह से काफ़ी आसानी से हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया। अब आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लगातार वॉच करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और दूसरों को शेयर करिए, मोटिवेशन मिलता रहेगा और अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए बना के लाते रहेंगे। तो इसके बाद हम मिलते हैं वीडियो के Part 3 में, तब तक आप लोग इसको सॉल्व करते रहिए, जल्दी ही मिलते हैं।